हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका sankalp maths के यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं arthik samiksha 2023 की हाइलाइट्स, मतलब इम्पोर्टेंट चीज़ें जो हमारे एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो सकती हैं, हमारे पेपर में इससे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, वे सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। आज 31 जनवरी है। आज के दिन हमारे देश के सीईए यानी कि चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र, जिनका फ़ोटो आप थंबनेल में देख रहे हैं, वी ये हैं वी आनंदा नागेश्वरन। इन्होंने इनकी देखरेख में डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर द्वारा जो आर्थिक सर्वेक्षण है, इंग्लिश में कहें तो इकोनॉमिक सर्वे तैयार किया जाता है और पार्लियामेंट में टेबल किया जाता है, निर्मला सीतारमन द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। तो इससे जो हमारे पेपर में इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं उनके बारे में हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं arthik samiksha होती क्या है। तो देखिए, arthik samiksha से जानने से भी पहले हम लोग जानते हैं पहले वित्तीय वर्ष। हमारे देश का जो वित्तीय वर्ष होता है वो 1 अप्रैल से लेकर के 31 मार्च तक चलता है। पिछले वित्तीय वर्ष में अगर हम कहें अभी अभी जो वित्तीय वर्ष कौन सा ख़त्म होने वाला है, ये 2022-23 ख़त्म होने वाला है, और आने वाला कौन सा वित्तीय वर्ष है, 2023-24 आने वाला है। ठीक, तो जो पिछला जो बीता बीत गया है वित्तीय वर्ष, उसमें हमारे देश में इकोनॉमिक गतिविधियां कैसी रही, कैसी हमारे देश की ग्रोथ रही, क्या क्या जो स्कीमें थी वो उन्होंने कैसा कैसा काम किया है, तो सारा पूरा लेखा जोखा जो पिछले वर्ष का था, पिछले वित्तीय वर्ष का, वो हमारे इकोनॉमिक सर्वे या arthik samiksha में आता है, सरकार द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। और 2023-24 जो आने वाला होता है, ये इसका लेखा जोखा क्या क्या हम लोग करने वाले हैं, क्या क्या सरकार करेगी आने वाले वित्तीय वर्ष में, इसका लेखा जोखा किसमें मिलता है, budget में। ये कब प्रस्तुत किया जाता है, 1 फरवरी को। और जबकि arthik samiksha इकोनॉमिक सर्वे जो है वो हर वर्ष 31 जनवरी को। ठीक है, तो आप एक चीज़ समझिए कि 31 जनवरी के बाद में अभी जो ये वित्तीय वर्ष 22-23 चल रहा है, इसके बाद में भी फरवरी और मार्च 2 महीने बचते हैं। ठीक है, फरवरी मार्च 2 महीने अभी भी बचे हुए हैं। तो अभी जो इस वित्तीय वर्ष में जो 2022-23 के वित्तीय वर्ष में 2 महीने बचे हुए हैं, इसलिए हम ये पूरी तरीके से नहीं कह सकते हैं कि हमारी जो ग्रोथ है, जैसे gdp growth है, वो एग्जैक्ट फिगर नहीं होता है। इसलिए इसमें ये लिखा होगा कि 2022-23 में हमारी जो जीडीपी है वो जैसे 6.8% ग्रोथ करेगी या 6.5% ग्रो करेगी, तो करेगी लिखा होता है, तो इसमें एग्जैक्ट फिगर नहीं होता क्योंकि आने वाले भी 2 महीने और भी बाकी हैं। ठीक है, ये समझ गए होंगे।
तो क्या होता है arthik samiksha? जो वित्तीय वर्ष चल रहा है उसमें जो जो आर्थिक गतिविधियां हुई हैं उनका लेखा जोखा arthik samiksha में आता है। आने वाले वित्तीय वर्ष में जो भी गतिविधियां होनी होती हैं उनका लेखा जोखा किसमें होता है? budget में आता है। ठीक, तो budget और इकोनॉमिक सर्वे में अंतर समझ में आ गया होगा। इकोनॉमिक सर्वे बीते हुए वर्ष का और budget आने वाले वर्ष का। इकोनॉमिक सर्वे इकोनॉमिक सर्वे क्योंकि 31 जनवरी को प्रस्तुत किया जाता है, इसलिए इसमें भी सारी चीज़ें, ज़्यादातर चीज़ें संभावित ही होती हैं, क्योंकि फरवरी और मार्च अभी बाकी होता है। आगे प्रस्तुत किसके द्वारा किया जाता है? वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन, जो वित्त मंत्री के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। वर्तमान में हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी हैं। अब हम लोग इसकी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जीडीपी वृद्धि दर से, मतलब जो gdp growth रेट है उसके बारे में। देखिए 2022-23 में जो जीडीपी की ग्रोथ रही है वो 7% रही है। ठीक है, 7% रही है नहीं, रहने वाली है, मतलब क्योंकि अभी फरवरी और मार्च में अभी परफॉर्म करना बाकी रह गया है, तो फरवरी और मार्च की भी मिला करके अनुमानित जो वृद्धि दर है वो लगभग 7% है। और आगे आने वाला जो 2023-24 अगला जो वित्तीय वर्ष है उसकी रेंज कितनी रखी गई है कि 6 से लेकर के 6.8 तक रहने की, इसी के बीच में रहने की संभावना थी। ठीक है, तो इक्कीस बाईस में इक्कीस बाईस में एट आठ दशमलव सात रही थी, तो अभी जो जीडीपी वृद्धि दर है वो कम हो गई है पिछले वर्ष के कंपैरिजन में, 2021-22 के कंपैरिजन में 2023-24 में gdp growth रेट कम हो गई है। आगे मुद्रास्फीति के बारे में बात कर लेते हैं, इन्फ्लेशन के बारे में। रिजर्व Bank ऑफ इंडिया जो हमारा RBI है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो इन्फ्लेशन है वो 2% से लेकर के 6% के बीच में मेंटेन रखे। ठीक है, उसके लिए वो रेपो रेट को बढ़ाती घटाती है और भी कई सारी नीतियाँ लेकर के आती है। तो लेकिन इस टाइम दो दो प्रकार का इन्फ्लेशन होता है, एक डब्ल्यूपीआई से कैलकुलेट किया जाता है होलसेल प्राइस इंडेक्स पे, और एक सीपीआई पे, मतलब कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे। ये सारी चीज़ें आप economics में पढ़ेंगे। तो अगर हम सीपीआई पे देखें इन्फ्लेशन तो 6.8 हो गया है, जो कि रेंज से बाहर है, और डब्ल्यूपीआई से भी 11.5 हो गया है। इसके बाद में हम लोग देखते हैं राजकोषीय घाटा। राजकोषीय घाटा थोड़ा सा कम हुआ है, यानी कि 6.7 इक्कीस बाईस में था, बाईस तेईस में कितना हुआ है 6.4। ठीक है, इसको हम इंग्लिश में कहें तो फिस्कल डिफिसिट बोलते हैं। फिस्कल डिफिसिट की कंडीशन क्या है, थोड़ा सा कम हुआ है, 6.7 से 6.4 हुआ है।
आगे सेवाओं की बात करें, सेवाओं में अच्छी खासी वृद्धि हुई है, जहां 2020-21 में माइनस में ग्रोथ थी, माइनस सेवन पॉइंट एट थी, दो हज़ार इक्कीस बाईस में एट पॉइंट फोर और बाईस तेईस में यही बढ़ करके नाइन पॉइंट वन हो गई है। ठीक है, तो सेवाओं मतलब सर्विस सेक्टर ने अच्छा खासा ग्रोथ किया है। टॉप रेमिटेंस रेसिपेंट देख सकते हैं कि किसमें रेमिटेंस ज़्यादा आया है, मतलब विदेशों से अपने देश में पैसा किसमें ज़्यादा आया है। तो सबसे ऊपर है इंडिया। इंडिया ने 100 बिलियन यूएस डॉलर रेमिटेंस में इंडिया लेकर के आया है। वहीं दूसरे नंबर पे मैक्सिको, तीसरे नंबर पे चाइना रहा है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा टॉप रेमिटेंस कमाने वाला देश कौन सा है? इंडिया है। इसके बाद में कृषि और संबंधित जो गतिविधियों में भी वृद्धि हुई है, तीन दशमलव से तीन दशमलव पाँच हो गया है। वहीं औद्योगिक वृद्धि दर जो है वो थोड़ा सा कम हुई है, दस पॉइंट तीन से चार पॉइंट वन हो गई है। भौतिक और डिजिटल अवसंरचना के साथ विकास की क्षमता में वृद्धि। हम लोग बात कर लेते हैं वस्तुओं और लोगों के निर्बाध आवाजाही के लिए जो पीएम गति शक्ति की बात budget में की गई थी, उसी का मास्टर प्लान बनाया गया है। नौ लाख करोड़ रुपए की निवेश क्षमता के साथ में एक राष्ट्रीय मौद्री मौद्रीकरण पाइपलाइन जारी की गई है। दिसंबर 2022 में सात सौ बयासी करोड़ रुपए के साथ में यूपीआई लेन देन उच्चतम स्तर पर रहा। मतलब यूपीआई से जो पेमेंट हो रहा है वो अभी तक का सबसे ज़्यादा हुआ है, ये बताया जा रहा है दिसंबर 2022 में। मतलब सात सौ बयासी करोड़ रुपए का लेन देन हुआ है यूपीआई के थ्रू, अभी तक का सबसे हाईएस्ट है। वैश्विक स्तर पर भारतीय लॉजिस्टिक के क्षेत्र में प्रतिस्पर्धी बनने के लिए राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति, यही जो पीएम गति शक्ति के नाम से जो भारतीय लॉजिस्टिक नीति लाई गई थी, इसमें वैश्विक स्तर पर काम किया जाएगा। पिछले आठ वर्षों में प्रमुख पत्तनों की क्षमता बढ़ा करके दोगुनी कर दी गई है। सामाजिक अवसंरचना और रोजगार के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। जीवन की बेहतर गुणवत्ता के लिए सरकारी व्यय में वृद्धि की गई है, जो budget को बढ़ाया गया है जीवन को बेहतर बनाने के लिए, जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए। वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस, दो हज़ार तेईस से दो हज़ार सत्ताईस तक चौदह हज़ार पाँच सौ से अधिक पीएम श्री स्कूलों का निर्माण किया जाएगा। ये बताया जा रहा है दो हज़ार तेईस से लेकर के सत्ताईस तक पीएम श्री स्कूलों का निर्माण किया जाएगा। कितने? चौदह हज़ार पाँच सौ से अधिक का टारगेट है। आईआईटी, आईआईएम, आईआईआईटी की संख्या में वृद्धि हुई है। शहरी रोजगार महामारी जो से जो पूर्व स्तर था जो रोजगार का, उस स्तर के लगभग नज़दीक पहुंच गया है। आरबीआई ने मौद्रिक प्रबंधन के तहत रेपो रेट को बढ़ा करके दो सौ पच्चीस आधार के अंकों की वृद्धि की है। रेपो रेट में वृद्धि करके मौद्रिक नीति में परिवर्तन लेकर के आई है आरबीआई, इन्फ्लेशन को कम करने की कोशिश करती है। इसी के साथ में हम लोग देख सकते हैं कि शेयर बाजार की बात करें तो अगर भारत में वित्तीय वर्ष 2023 में घरेलू शेयर बाजार में जितने भी प्रतिस्पर्धी थे इसके समकक्ष उनके सब सबसे आगे निकल गया है इंडिया।
इंडियन जो स्टॉक मार्केट है उसने सबसे अच्छा परफॉर्म किया है, पॉजिटिव में 3.9% का का परफॉर्म किया है उसने। बाकी सबका सबकी कंडीशन देख सकते हैं, सब माइनस में जा रहे हैं, सबने माइनस में परफॉर्म किया है, जबकि इंडिया ने ही सिर्फ अकेले ने 3.9% का की वृद्धि दिखाई है इंडियन स्टॉक मार्केट। इसके बाद में बाहरी क्षेत्र सतर्क और आशावादी। बाहरी क्षेत्र में बात करें तो निर्यात में वृद्धि हुई है, 332.8 बिलियन डॉलर रहा है भारत का निर्यात, जो कि 21 की तुलना में लगभग 16% अधिक रहा। ठीक है, दुनिया का सातवां सबसे बड़ा निर्यातक देश बन गया है इंडिया इसी के साथ में, और अन्य देशों के साथ में भारत में जो धनराशि है वो अधिक भेजी गई है। रेमिटांस हम लोगों ने तो देख ही लिया है, सबसे अधिक रेमिटांस कहाँ आया है, भारत में आया है। एग्रीकल्चर, कृषि के बारे में हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। एमएसपी जो है वो 1.5 टाइम फिक्स की गई है। एग्रीकल्चर सेक्टर में इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट की ग्रोथ हुई है, कंटिन्यू ग्रोथ हो रही है। 315.7 मिलियन टन फूड ग्रेन जो है प्रोड्यूस किया गया है 21-22 में। वहीं 11.3 करोड़ फार्मर जो है पीएम किसान स्कीम से लाभान्वित हुए हैं। जो इनाम स्कीम है, नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट स्कीम, उसके अंडर में 1.74 करोड़ फार्मर्स और 2.39 लाख ट्रेडर्स आ रहे हैं। इसके बाद में कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं। 2023-24 के दौरान जीडीपी का ग्रोथ रेट कितना रहने की संभावना है, 6 से लेकर के 6.8% तक रहने की संभावना है। जो 2024 के लिए वास्तविक विकास दर है, वास्तविक आधार पर रियल gdp growth जो होने वाली है वो है 6.5। अर्थव्यवस्था की विकास दर जो 2023 को समाप्त होने वाले वर्ष में 7% रहने का अनुमान है। मतलब आने वाले वर्ष में 2023-24 में कितना अनुमान है, 6 से लेकर के 6.8 तक, और वहीं 2022-23 में 7% रहने का अनुमान है, जबकि पिछले वर्ष यानी कि 2021-22 में 8.7 थी। एमएसएमई क्षेत्र में ऋण में तेज़ी से वृद्धि दर्ज की गई है, ज़्यादा से ज़्यादा ऋण मिल रहा है एमएसएमई में। जनवरी से लेकर के नवंबर 2022 तक औसत आधार लगभग तीस तीस पॉइंट पाँच साढ़े तीस प्रतिशत रहा है। श्रमिकों के घर लौटने से निर्माण सामग्री जो जमा होने की प्रक्रिया है वो बयालीस महीनों के मुकाबले तैंतीस महीनों की रही। मतलब निर्माण सामग्री मतलब घर बन भी रहे हैं और बिक भी रहे हैं, इससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि घर जल्दी जल्दी घरों का निर्माण हो रहा है और जल्दी जल्दी सेल भी हो रही है घरों की। वित्तीय वर्ष 2022 में निर्यात में तेज़ी आई है। 2023 की पहली छमाही में ही उत्पादन प्रक्रिया में तेज़ी से वृद्धि दर्ज की गई है।
इसके बाद में वित्तीय वर्ष 2023 की दूसरी तिमाही में निजी खपत जीडीपी के प्रतिशत के रूप में 58.4% रही। हम लोग देख सकते हैं कि व्यापार, होटल, परिवहन को मजबूती मिली है, जो कोविड की वजह से ठप हो गए थे व्यापार, होटल, परिवहन, वो धीरे धीरे फिर से ग्रोथ कर रहे हैं। विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ का मानना है कि 2022 में व्यापार में जो वृद्धि है वो लगभग 3.5% रहेगी, जबकि 2023 में ये 1% ही रहेगी। तो ये हम लोगों ने देख लिया इंपॉर्टेंट चीज़ें arthik samiksha के बारे में। कल हम लोग budget का के वीडियो में हम लोग मिलेंगे फिर से। इसमें इंपॉर्टेंट जो जो चीज़ें थी वो हम लोगों ने कवर कर ली हैं। इसके बाद में budget में जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी वो हम लोग कवर कर लेंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching Sankalp maths.